तो हम लगन और सप्तम भाव में स्थित आपस में ग्रहों के बीच में जो एनर्जी का एक्सचेंज होता है, जिसको हम कॉस्मिक एनर्जी एक्सचेंज बोल सकते हैं, इसके बारे में चर्चा कर रहे थे। इस वीडियो में बात करेंगे अगर जैसे किसी जातक का लगन में शुक्र स्थित हो और सप्तम भाव में यदि शनि स्थित हो, तो ऐसी कंडीशन में शुक्र और शनि आपस में एक दूसरे को एस्पेक्ट करेंगे और जो एस्पेक्ट है उससे दोनों के बीच में एनर्जी एक्सचेंज होगी, जिसको हम कॉस्मिक एनर्जी एक्सचेंज बोल सकते हैं। इस एनर्जी एक्सचेंज का आपके ऊपर कैसा प्रभाव देखने को मिलेगा आपको? देखिए, सबसे पहले तो आप ये देखें कि जो लगन में शुक्र है वो कौन सी राशि में है और सप्तम में शनि कौन सी राशि में है, क्योंकि यहाँ पे सप्तम में अगर देखा जाए तो नॉर्मली हम कालपुरुष के हिसाब से शनि को उच्च की स्थिति में मानते हैं। अब जब आपका शुक्र आपके लगन में स्थित है, ऐसी कंडीशन में हो सकता है विवाह से पहले आप थोड़े ज़्यादा स्वच्छंद रहे हो, स्वतंत्र प्रकृति के रहे हो और धन और लग्जरी के मामले में बहुत ज़्यादा आपको चाहत और इच्छाएं रही हों। इसके साथ साथ ये दिखाता है कि आपका जो भौतिक जीवन है वो कितना स्टेबल है, आप कितना रेस्पॉन्सिबिलिटी ले सकते हो और आपका मैरिज होने के बाद जो पार्टनर आएगा, पार्टनर आपका जितना भौतिकवादी नहीं होगा, बहुत ही सिंपल पार्टनर आपको मिलेगा और आपको पार्टनर के थ्रू बहुत ज़्यादा रेस्ट्रिक्शंस देखने को मिल सकते हैं। अब ये जो शुक्र आपका लगन में है, शुक्र लगन में होते हुए आपकी पर्सनैलिटी, आपका जो नेचर है, आपका जो बिहेव है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोग सराहेंगे, आपको एप्रिसिएशन मिलेगा। साथ साथ में जीवन साथी की मदद से आपको जीवन में वो सब अचीव करने में मदद मिलेगी जो शुक्र से रिलेटेड चीज़ें हैं। जैसे आप बहुत ज़्यादा सौंदर्य या बहुत ज़्यादा लग्जरी लाइफ की तरफ जा सकते हैं, बट अगर हम देखें तो ऐसे में आप जो फर्स्ट हाफ ऑफ लाइफ है उसमें उतना ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल नहीं होंगे, but second half of life में ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी लेंगे। तो ऐसे में ये भी निश्चित है कि आपका जो जीवन साथी है वो आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी को एक्सेप्ट करेगा और वो आपको काफ़ी सपोर्ट करेगा। ऐसे में कभी-कभी आपको अपने जीवन साथी के साथ तालमेल बिठाना भी जरूरी हो जाएगा। तो ऐसे में देखिए, शुक्र जो लगन में है, शुक्र लगन में एस्पेक्ट कर रहा है डायरेक्टली, क्योंकि शुक्र का एक ही दृष्टि और शनि को वो एस्पेक्ट कर रहा है। ऐसे में आपका शनि कितना प्रबल है, शनि जितना ज़्यादा प्रबल होगा सप्तम में, उतने ही ज़्यादा आपको रिस्ट्रिक्शंस, बाधाएं, ये सब देखने को मिल सकता है। बट इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो जीवन में जो भौतिक सुख या जो लग्जरी आप पाना चाहते हैं या जो नेम फेम आप पाना चाहते हैं वो आपको नहीं मिलेगा। इसका मतलब है आप ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हो जाएंगे, आप अपनी जो क्वालिटीज़ हैं या अपनी जो एक्चुअलिटी है, जो वास्तविकता है, उसको ज़्यादा समझने लगेंगे, अच्छे से अंडरस्टैंड करने लगेंगे। तो यहाँ शनि के द्वारा आपको हमेशा मदद मिलेगी, क्योंकि शनि आपको हमेशा रेस्ट्रिक्शन में और पाबंदियों में रखेगा। इससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा स्थिरता आएगी लाइफ में, आपको ज़्यादा से ज़्यादा रिलेशनशिप में भी स्थिरता देखने को मिलेगी।
तो हो सकता है सर्टेन लेवल पे जीवन साथी के साथ कुछ मतभेद हों और रिलेशनशिप को लेकर मैरिड लाइफ में थोड़ा सा असंतुष्टि आपको ज़रूर हो, लेकिन अगर हम देखें एक भौतिक जीवन, वास्तविक जो भौतिक जीवन है वो कैसा होना चाहिए, तो ऐसी कंडीशन में आपको वास्तविकता देखने को मिलेगी आपके भौतिक जीवन की और लग्जरी लाइफ की। अब देखिए शुक्र आपके चार्ट में क्योंकि लगन में है, लगन में शुक्र के होते हुए आपके नेम फेम के चांसेस बहुत ही ज़्यादा हैं आपका जीवन साथी आने के बाद में। बट जो जीवन साथी होगा वो आपसे बहुत ज़्यादा मैच्योर प्रकृति का हो सकता है, वो बहुत ही रिजिड हो सकता है, बट आप बिहेव से काफ़ी फ्लेक्सिबल होंगे और आप और आपका जीवन साथी दोनों ही हर प्रकार की कंडीशन में सब प्रकार से हैंडल करने को लाइफ को देखेंगे। ऐसे में सक्सेस मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, भले ही आपको थोड़ा सा लेट सक्सेस मिलेगा लाइफ में, जो कुछ भी आप चाहते हैं उसके लिए, लेकिन सक्सेस मिलने का जो चांसेस है वो एकदम श्योरिटी है कि आप सक्सेस पाएंगे जो भी टारगेट आप जीवन में अचीव करना चाहते हैं। साथ ही देखिए जो लगन का शुक्र है वो हमें कुछ ऐसी क्वालिटीज़ या ऐसी एबिलिटी प्रोवाइड करता है जैसे हम कोई हम वास्तव में कुछ कलात्मक रूप से कार्य कर सकें निश्चित ही, तो कलात्मकता की वृद्धि होगी आप में और कलात्मकता में भी एक अच्छी स्थिरता आपको देखने को मिलेगी। इस केस में आप हो सकता है ज़्यादा से ज़्यादा एक्टिंग वगैरह वो सब पसंद करते हैं, आप डांस या सिंगिंग पसंद करते हैं, तो उसमें आप बेटर तरीके से परफॉर्म कर पाएंगे। तो ऐसे में आपके नेम फेम के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। बट पार्टनर के आने के बाद कुछ हद तक आपके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस लग जाएगा, कुछ हद तक आपके ऊपर टाइम की पाबंदी लग जाएगी, आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी जो वास्तव में आपको पता लगेंगी वो आपको निभानी पड़ेंगी। तो ऐसे में ज़रूरी है आपका जीवन साथी के साथ तालमेल बिठाना। अब देखिए जो सप्तम भाव है वो हमारा पब्लिक का हाउस है। पब्लिक का हाउस होने की वजह से यहाँ पब्लिक आपको हमेशा सपोर्ट करेगी, आपको अच्छा अप्रिसिएशन देगी, हमेशा आपको मान सम्मान मिलेगा और आपको एक बहुत अच्छे धनी व्यक्ति के रूप में भी पहचाना जा सकता है या बहुत ही ज़्यादा क्वालिटी या बहुत ही ज़्यादा एबिलिटी वाले व्यक्ति के रूप में पहचाना जा सकता है। भले ही आपको थोड़ा सा लेट सक्सेस मिले या भले ही आपको थोड़ा सा लेट सेटिस्फेक्शन मिले लाइफ में, लेकिन मिलेगा अवश्य। अब आप ये जरूर देख लें कि यहाँ पे आपके लगन में क्या शुक्र के साथ कोई अन्य ग्रह स्थित है या शनि के साथ कोई अन्य ग्रह स्थित है, ये सब आपको चेक करना पड़ेगा। अब यहाँ पे देखिए शनि अगर अच्छी स्थिति में नहीं है 7th House में, तो मैरिड लाइफ को लेके बहुत ज़्यादा असंतुष्टि होने के कारण आप थोड़ा दबाव फील कर सकते हैं भौतिक जीवन की तरफ अग्रसर होने के लिए और रिलेशनशिप में, ये ज़रूर आपको देखने को मिलेगा। बट जहाँ तक हम बात करें, शनि ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल बना देता है हमेशा जीवन के लिए या अच्छे से जीने के लिए, तो ऐसे में रेस्ट्रिक्टेड जो रवैया है वो कुछ हद तक आपका भी देखने को मिलेगा, बट वो मैरिज होने के बाद आपके ऊपर ज़्यादा प्रभावी होगा। तो ये सब प्रभाव होंगे जब भी शुक्र और शनि इस प्रकार से एनर्जी एक्सचेंज कर रहे हो।